आज का मैच ग्राम चक्की में बक्सर बनाम चौसा के बीच खेला जाएगा और कुछ ही देर में मैच शुरू होने वाला है।
ओपनर बैट्समैन विदा कर दी। और फिर है खेला के नजारा
और आइए देखते हैं मैच का नज़ारा।
वाह, गेंद को सामान दिया और स्लाइस कर दिया है गेंद को, एक रन आसानी से मिल जाएगा। चलिए अब जो है भूषण कुमार स्ट्राइक पर आ गए हैं, कन्हैया जी गेंदबाजी करेंगे और भूषण कुमार जो कि बक्सर के एक सफलतम और अव्वल दर्जे के बल्लेबाज हैं, जिनके बारे में, जिनके रिकॉर्ड की यदि बात की जाए तो अर्धशतक और शतक की गिनती भी नहीं है। बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हैं भूषण कुमार और इनका वो कवर ड्राइव, लंगन पर सिक्स और वो लॉफ्टेड शॉट, कौन दीवाना नहीं होगा भैया इनका। दूसरी गेंद भूषण कुमार सामना करेंगे कन्हैया का और यहाँ पर लेग की ओर गेंद को खेल दिया है, कोई फील्डर वहां मौजूद नहीं। देखना दिलचस्प होगा गेंद। वाह, क्या जबरदस्त फील्डिंग हमारे दोनों फील्डर की तरफ से। गेंद जो है वो फील्डर जब तक थ्रो करते हैं आराम से 2 रन भूषण कुमार अपने खाते में बटोर लिए हैं। देखिए ये है जेंटलमैन का गेम। कन्हैया चले भूषण के लिए और गेंद वो हवा में है और यहां पर आउट हो गए हैं भूषण कुमार। ये युवा गेंदबाज जिनकी बार बार बड़ाई कर रहे हैं कि चौसा को हल्के में नहीं ले सकते हैं आप, ये वही चौसा है जो पिछले मैच में एक हैट्रिक विकेट लेकर के प्लेयर मैच अपने टीम को जिताया हुआ है। एक बार फिर कन्हैया चले, ओवर की चौथी गेंद और जबरदस्त शॉट ऑफ साइड की ओर खेल दिया है और गेंद जो है वो फील्डर के हाथों में, तब तक 2 रन जो है वो पूरा कर लिए हैं। अपील तो बहुत जबरदस्त हुआ था पर बैट्समैन जो है वो आसानी से क्रीज में पहुंच गए हैं और 2 रन जो है वो पूरा कर लिए हैं। जाएगा ओवर की पांचवी गेंद कन्हैया लाल। वाह, क्या जबरदस्त गेंदबाज बीट हुए, कुछ समझ में नहीं आया कि शॉट्स को खेला कहां जाए। वो सोच रहे थे कि बॉल को सामान दे दिया जाए पर वो गेंद कट करके अप साइड की ओर चली गई और सीधे कीपर के हाथों में। मैच जो है बहुत ही खतरनाक होने वाला है। ये क्वार्टर फाइनल का दूसरा मुकाबला है जो बक्सर और बक्सर से 15 किलोमीटर दूर चौसा के बीच होने जा रहा है। दोनों पड़ोसी टीमें हैं। ओवर की अंतिम गेंद कन्हैया जी बैट्समैन के लिए। वाह, जबरदस्त गेंद ऑफ साइड से लहराती हुई गेंद कीपर के दस्तानों में। चलिए ये पावर प्ले में हमें 2 ओवर देखने को मिला और कसी हुई गेंदबाजी चौसा की ओर, जो चौसा। और जब मैं यहाँ फील्ड की ओर जब बढ़ रहा था तो जितने भी बच्चे और जितने भी लोग आ रहे थे वो ये कह रहे थे कि भैया हमको तो सिर्फ बक्सर की बैटिंग देखनी है, बैटिंग देखनी है। पर मैं बता दूं नहीं भैया, चौसा की आप बॉलिंग भी देख लीजिए क्या जो है, देखना हुआ क्या करते हैं।
क्या जबरदस्त गेंदबाजी है, देखना है कैच होता है या नहीं। गेंद जो है वो फील्डर से काफी दूर, और जब तक जो है वो गेंद को थ्रो करके गेंदबाज के पास पहुंचाते, बल्लेबाज जो है 2 रन लेने में सफल रहे। कसी हुई गेंदबाजी जो है वो परितोष के द्वारा कहा जा सकता है, एकदम जड़ में गेंद कर रहे हैं, बैट्समैन को कोई मौका ही नहीं मिल रहा है कि खुल करके कहीं शॉट्स को खेल सके। कसी हुई गेंदबाजी एक बार फिर परितोष बल्लेबाज के लिए, और ये खराब गेंद था भैया, आप उधर गेंद कर ही नहीं सकते हैं। ये गेंद जो है वो 2 ताला 3 ताला 4 ताला पर भी जा सकता था। ये तो खैर मानिए ये बाहर काफी अंदर ही रह गई बॉल, परंतु 6 रन है किसी भी लेफ्टी बैट्समैन के लिए। एक बार फिर परितोष, और ये लॉफ्टेड फिर से खेलना चाहते थे, पर बॉल जो है लो फुल टॉस जो है गिर करके बैट्समैन जो है वो, और ये अंपायर का फैसला जो है वो नो बॉल। लगता है कि वो लाइन से पैर जो है इनका क्रॉस कर गया था, जिसके बाद अंपायर ने देख लिया और इनको नो बॉल दे दिया। और ये फ्री हिट है, देखना होगा किस प्रकार की गेंदबाजी करते हैं परितोष बैट्समैन के लिए। एक बार फिर, और ये फ्री हिट का जो है जबरदस्त फायदा उठाते हुए गेंद को उठा करके खेल दिया है, और 6 रनों के लिए 6 रन जो है वो इस ओवर बहुत ही महंगा ओवर जो है अभी तक जा रहा है इनका परितोष का। पहले ओवर में कसी हुई गेंदबाजी किए थे और इस ओवर में भी जो है एक यॉर्कर और एक लो फुल टॉस देखने को मिल चुका था। देखना होगा अगली गेंद परितोष बैट्समैन के लिए। फिर इस बार लेफ्ट साइड की ओर गेंद जो है काफी अपील हुई है, देखना होगा कि अंपायर का फैसला क्या होता है। ये not out दिया गया है, बॉल जो है वो एक बार फिर गेंदबाज, और ये ऑफ साइड की ओर फुल टच गेंद थी, लेकिन इसको ऑफ साइड की ओर ही खेल दिया है, जिधर बॉल उधर शॉट। और शानदार बैटिंग कहा जाएगा यहाँ लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज जो बक्सर की ओर से बल्लेबाजी कर रहे हैं। और इस प्रकार जो है स्कोर जा पहुंचा है 33 रन पर। और इस ये ओवर में काफी खराब गेंदबाजी कही जाएगी परितोष के द्वारा। परितोष की अंतिम गेंद, और ये गेंद काफी नीचे रह गई, घुटने से नीचे रह गई, जिसके कारण बैट्समैन को कुछ पता ही नहीं चला और गेंद कीपर के हाथों में चली गई। तो 3 ओवर के समाप्ति पर बक्सर का स्कोर 33 रन 2 विकेट। ये चले बैट्समैन के लिए जबरदस्त बॉलिंग, बॉल जो है वो मिस फील्ड, यहां पर मिस फील्ड के कारण जो है 1 रन चुराने में सफल रहे बल्लेबाज।
और देखिए इस फील्ड में यदि आपका फील्डिंग अच्छी नहीं होगी तो बॉल जो है वो रुकने वाली नहीं है भैया, वो बाउंड्री लाइन को ही टच करेगी सीधे जा करके। और ये मिस फील्ड वही वो मात्र 34 रन कन्हैया जी। और गेंद जो है वो समझ ही नहीं पा रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि हम छत पर मार देंगे, पर भैया आसान नहीं है। चौसा की कसी हुई गेंदबाजी हुए सीधे कीपर की ओर जा रही है। इस बार दिशा से भटके लेग साइड की ओर और वाइड का इशारा हमारे अंपायर पर पुनः कन्हैया जी। और जबरदस्त शॉट, और ये कहां चला गया भैया, ये गया सीधे दूसरा, तीसरा और चौथे तले पर जाकर के बॉल जो है वो वहां हमारे कमेटी के सदस्य पहुंच जाएंगे। आप कहीं भी मारिए बॉल आ ही जाएगा। बहुत ही जबरदस्त यॉर्कर बॉल थी, पर उसको उसी दिशा में खेल दिया जिस दिशा में इसको खेलना चाहिए था। और यहाँ पर मिस फील्ड लगता है हो गया है। और जब तक गेंद को आप फेंकते हैं भैया, यहाँ फील्डिंग जबरदस्त करना होगा, क्योंकि यहाँ से बॉल छूटती है तो सीधे ग्राउंड के बाहर ही जाती है। क्योंकि गेंद कन्हैया लेफ्ट हैंड बैट्समैन के लिए क्या जबरदस्त बैटिंग, गेंद जो है वो बल्ले की किनारा छूकर सीधे पीछे चली गई और कीपर जो है इसको पकड़ नहीं सके। गेंद 4 रनों के लिए। जबरदस्त गेंदबाजी करके दूसरी में जो है एक बार फिर कन्हैया ऑफ साइड की ओर गेंद थी और इसको उसी दिशा में खेल दिया है, गेंद ऑफ साइड की ओर जा रही है सीधे 4 रनों के लिए। तो चलिए भैया 4 ओवर में स्कोर जा पहुंचा 51 रन, मतलब बक्सर टीम का अर्धशतक जो है वो पूरा हो चुका है। चलिए
तो हई खेल दिल गेना ओई जे बारे फील्डर एक ही रन मिली। पुराली का करत रे हेलो हेलो गेना के दरकरार रहल होते उहो गेना पाछा ढुक के बोल्ड हो गईले। तो बक्सर के ओर से तीसरा विकेट एजा खत्म हो गई।
नो बॉल का इशारा आता हुआ।
6 रन गेंदा के खेल दिल बने जब तक फील्ड के करिहन 1 रन। पांचवा ओवर प्रगति पर, छठवां ओवर। अब देखे के बाकी रतन का करतन अपना टीम खाती। रतन बहुत बढ़िया होली लो हई हई लो हई हई बाउंड्री लाइन के बाहर दमदमात दमदमात गेना छक्का। कहले है कि तो हताटे चौथा गेंद लगा के रतन खेल दिल बने, लेकिन उतने बढ़िया गेंदबाजी। कहले है कि तू भी चालू बाड़ो, मैं गेंदवा हमर मार देबो। लो हई गेना के हवा में खेल दिल बड़े आ नीचे फील्डर बाड़े, देखे के बाकी का होता होई का होई। कहले कि बाहर चलो, एकदम बाहर बाउंड्री लाइन के बाहर चलो। आ वो तने बढ़िया है पीपर कहीं दर्शक बुझाता कि साफा फील्डर के बोल्ट मारत मारत मैच में 13 रन बना के बाहर नया बैट्समैन के अब आइल बने बिहारी जॉन की पास है बिहारी गेना बीट कैले आ कीपर साहब अपन हाथ में धके कहले कि एम्पायर साहब कहले कि ओवर। 73 रन 4 विकेट के नुकसान पर। तो मुरारी एम्पायर के पार करता रहे हैला एक ही रन से रहे के बाटे। आ फिर हई चल कन्हैया, वो बहुत बढ़िया गेंद देखे के बाकी है। गेंदा बार बार बहरी खेले के फेरा में बाड़े, लेकिन उतने खतरनाक है बॉलर। कहता कि ना मैं गेना बीट करो। तो हम बता दे चाहता नहीं कि आलू चोखा पियाई हो तो उतरल बिया। देखे के बाद हई देखो तारा हई गेना कैसे बीट होता। आ जैसे गर्मी में बेना डोले, ए सॉरी जैसे हैला है उड़ा के खेल बड़े गेंदा सीमा रेखा के बाहर दमदमा 4 रन के लिए। अंपायर साहब कहले हैं कि अपना कॉपी पे लिख लो 4 रन कबे से इंगर बॉल एगो चौका निकलल हटे। तो फिर देखे भाई बिहारी खोल ले उड़ा के, लेकिन फील्डिंग एकदम दवाई मार के बोले हैं कि बाहर, एकदम बाहर चलिए, एकदम बाउंड्री लाइन के बाहर चलिए बिहारी। इतना बढ़िया काय देखे कि कन्हैया का करत रहे, बहुत बढ़िया। ओ ये गेना के जब तक फील्ड होई एक ही रन भेटाई कम करतिया। तो कन्हैया है, कन्हैया चले लेकिन है उड़ा के खेले के फेरा में एक ही रन भेटाई। विकेट के नुकसान पर देखे के बाकी कन्हैया है का करता रहे, है एकदम बढ़ावतिया, लेकिन होई का फील्डिंग बहुत खतरनाक। स्पोर्ट मस्ती बहुत बढ़िया। तो भाई पड़ियो आई रहे हमें असो आइल बटे आइल बने के देखे के बा बोली है कन्हैयो के देखे के बा बोली है हवा में गिरे बटे देखे के बा कि का हो का हो, इहो बाहर एकदम बाहर। कहले है कन्हैया की बाहर चलिए एकदम बाहर रहे है। आई कन्हैया बने के अपना गेंदबाजी से सबके बाहर करते रहे, लेकिन हाथावा में लाशा लगा के खेलत रहा। और कन्हैया इतना खतरनाक गेना फेंकता रहे आ तू कहता रहे कि एक रन जाए रन 83 रन 8 ओवर के समाप्ति पर। बहुत बढ़िया बड़े आशीष। तो है तो गेना के हमने के ना देखनी है जा एक टप्पा के बाद बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन। तो है देखे के बाकी एक रन भेटाई। तो देखे के बाकी अनीस का करता रहे है हाई देखा एकदम इनका दूरो है गोलावा के बीच में ले जाके स्टोम पर आ वो बिचले स्टोम करेंगे तू वो बाहर साहब कितना रन बिटोर पावता रे। हई अनीस बाड़े गेंदबाजी पर हई अनीस हई उड़ा के खेले खाती, लेकिन गेना कीपर के हाथ में। अनीस चल रहे हैं कैप्टन खाती। बहुत बढ़िया गेंदा हो जे सामान देके जब तक फील्ड के गेना दौड़ी एक ही रन भेटाई।
विकास खाती हई उड़ावे के फेरा में एने ओने लागत हटे तो हई टोटल स्कोर 90 रन 7 विकेट के नुकसान पर आइजल हो गइल बा। 9 ओवर खत्म हो गइल बाटे।
मुरारी चले विकास के लिए। विकास जो है वो लंबा शॉट खेलने का प्रयास कर रहे हैं, पर वो कनेक्शन मिल नहीं पा रहा है। एक बार फिर मुरारी और फिर वही गेंद जो है टप्पा खाने के बाद उछाल ली और सीधे कीपर के हाथों में। तीसरी गेंद, चलिए वही नतीजा, बार बार कोशिश कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं से खोद करके गेंद को बाउंड्री के पार पहुंचा दिया जाए। चले विकास के लिए चौथी गेंद, लेकिन इस बार कनेक्शन जो है बहुत जबरदस्त और सीधा तीर के जैसा सीधा शॉट खेल दिया है और गेंद सीमा रेखा के बाहर 6 रनों के लिए। गेंद जो है वो सीधे हमारे कमेंट्री बॉक्स के छत से टकरा करके फील्डर के हाथों में चली गई। स्कोर 96 रन हो चुका है और मुरारी का 4 गेंद पांचवी और लो वन की दिशा में खेल दिया है और यहाँ एक बार लगता है मिस फील्ड हुआ है और यहाँ पर 2 रन विकास चुरा लिए। काफी रनिंग बिटवीन the wicket देखा जाए तो जिस प्रकार से विराट कोहली और धोनी विकेट के पीछे में दौड़ते हैं, उसी प्रकार से हमारे यहाँ विकास जी राजकुमार लंबे कद के खिलाड़ी हैं, पूरा कर ले रहे रन। ओवर की अंतिम गेंद और फिर वही नतीजा, गेंद टच ही नहीं हो रही है बल्ले से। तो 9 ओवर की समाप्ति, 10 ओवर की समाप्ति पर बक्सर का कुल स्कोर 98 रन 7 विकेट के नुकसान पर है। जितना रन बनाए यहां से बक्सर के लिए उतना ही फायदा होगा। तो एक बार गेंदबाज बल्लेबाज के लिए आगे बढ़ करके खेल दिए हैं, लेकिन गेंद जो है बल्ले का किनारा लेकर के सीधे पीछे चली गई और जब तक फील करते गेंद को 2 रन आसानी से राजकुमार पूरा कर लिए। काफी तेज रनिंग बिटवीन the wicket कर रहे हैं दोनों बल्लेबाज। तो राजकुमार और इनसे उम्मीद है बक्सर के सभी प्लेयर इनसे उम्मीद कर रहे हैं कि आज लंबे लंबे छक्के दिखाएंगे। आशीष दूसरी गेंद राजकुमार के लिए और ये बॉल बीट हो गई। गेंद जहां टप्पा खा रही है वो ऑफ साइड की दिशा लेकर के खेलने वाला। तीसरी गेंद और कट लग करके सीधे फील्डर के हाथ में, पर 1 रन यहां पर आसानी से पूरा करेंगे राजकुमार। तो एक बार विकास फिर चल गए हैं स्ट्राइक पर और पिछली ओवर में 4 गेंद डॉट किए थे, एक छक्का और एक सिंगल लिए हुए थे। तो इस प्रकार जो है बक्सर का स्कोर 100 रन क्रॉस कर चुका है और 101 रन बक्सर। और इस ओवर की अगली गेंद आशीष चले विकास के लिए और ये यॉर्कर गेंद, रन चुराना चाहते थे पर गेंदबाज जो है वो चतुर निकले चले विकास के लिए। और फिर गेंद टप्पा खाने के बाद बाहर जा रही थी, उसको स्लाइस कर दिया और गेंद जा रही ओवर थ्रो में एक रन लेना चाहते थे और लेने में सफल भी हो गए हैं। तो इस प्रकार इस गेंद पर 2 रन बन गया। यदि चाहते तो फील्डर आराम से इसको गेंदबाज के हाथ में फेंक करके सिर्फ एक रन दे सकते थे, पर यहां 2 रन गया। और ओवर की अंतिम गेंद, 11वां ओवर की अंतिम गेंद विकास सामना करेंगे आशीष का, और उठा करके खेल दिया है, गेंद सीमा रेखा के बाहर जा रही है 6 रन के लिए। लवन की दिशा में खेल दिया था गेंद को। और जैसे ये बॉल जो है जिस प्रकार से आशीष कर रहे थे परितोष का, उठा करके खेलना चाहते थे पर बॉल वाइड यॉर्कर थी, जिसके कारण अच्छे से कनेक्शन नहीं मिला और एक रन, मात्र एक रन। और स्कोर जो है वो एक एक रन करते करते 110 पर पहुंच चुका है। 5 गेंद शेष हैं इस पारी में। देखना यह होगा विकास लगभग 5-6 गेंद बीट करके एक छक्के लगा रहे हैं वो। फिर वही यॉर्कर गेंद, और इस बार जो है वो शॉट ऑन साइड में खेल दिया था, जिसके एक रन जो है वो मिलेंगे विकास को। तो जिस काम के लिए विकास को भेजा गया था कि ये 8वें नंबर पर जा करके लंबे लंबे शॉट खेलेंगे, वो खेल नहीं पा रहे हैं। कसी हुई गेंदबाजी परितोष के द्वारा, दोनों बॉल दोनों यॉर्कर। एक बार फिर सामना करेंगे परितोष का राजकुमार, उठा करके खेल दिया है, गेंद जो है लगन की दिशा में जा रही है, काफी लंबा स्टेडियम के ऊपर जाकर के बॉल गिरी है, सीधा अंपायर का इशारा 6 रन। तो स्कोर जो है इस बार लंबा छलांग मारते हुए 117 पर जा पहुंचा है। तो अभी यहां से इस ओवर में 3 गेंद शेष हैं राजकुमार के लिए। फिर उठा करके खेल दिया है, गेंद जो है वो जा रही है लेग साइड की ओर, फील्डर मौजूद है वहां और आसानी से कैच कर लिए गए। राजकुमार जो कैप्टन है बक्सर के, हल्के हल्के कदमों से पवेलियन की ओर जा रहे हैं। आज आएंगे अफजल, काफी लेट बैटिंग करने आ रहे हैं, इनको देखने के लिए दर्शक कभी से इंतजार कर रहे थे। क्या गेंदबाजी कर रहे हैं परितोष, कसी हुई गेंदबाजी। अफजल उठा करके खेल दिए, गेंद उसी दिशा में जा रही है जिस दिशा में राजकुमार खेले थे, और मात्र एक रन। और इस प्रकार जो है, और यहाँ ओवर थ्रो में जो है एक रन कट गया, गेंद सीधे जाकर के विकेट में लगी और एक रन मिल गया।
तो इस गेंद पर जो है 2 रन मिल चुका है। अभी भी यदि कहा जाए डेथ ओवर में तो परितोष का बहुत ही जबरदस्त गेंदबाजी, मात्र 8 रन खर्च किए हैं 5 गेंदों में। और इस पारी की और ओवर की अंतिम गेंद अफजल सामना करेंगे परितोष का। गेंद, वाह क्या जबरदस्त गेंदबाजी यहाँ पर परितोष के द्वारा, और यहाँ रन लेना चाहते थे पर आउट हो गए विकास। परितोष जितनी प्रशंसा करें इनकी उतनी कम है। क्या कसी हुई गेंदबाजी, मात्र 8 रन खर्च किए अंतिम ओवर में। पहले ओवर में 5 रन और अंतिम ओवर में 8 रन, जबरदस्त गेंदबाजी। तो चौसा को एक उभरता हुआ सितारा परितोष के रूप में मिल चुका है। और इस प्रकार जो है बक्सर का कुल स्कोर 12 ओवर की समाप्ति पर 119 रन, और जो लक्ष्य दिया है चौसा को 120 रन का दिया है।
आवत रहनी है हमनी के भैया कौन चैनल हटे।
देखना दिलचस्प होगा।